अच्छन के जशन में कुछ लोगों का वैशियत सा नाच देखा खुले आम सड़क पर उसे देखकर पता नहीं आप लोगों कैसा लगा बाई गॉड़ लेकिन मेरा खून खौल उटा एक बेटी का बाप हूँ और ना भी होता तो शायद यही कहता कि जो समाज अपनी औरतों को इज़त नहीं दे सकता उसे अपने आपको इंसानी समाज कहने का कोई हख नहीं है और सबसे जादा शरम की बात पता क्या है कुछ लोग रहा चलते किसी लड़की की हैरस्मेंट को भी जस्टिफाई करने की आउकात रखते हैं सले लड़की ने छोटे कपड़े पहने क्यों? लड़की रात में घर से बार गई क्यों? अरे शरम करो यार छोटे किसी लड़की के कपड़े नहीं छोटे आपकी सोच है भगवान न करे जो बैंगलोर में हुआ है वो कभी आपके बहन आपकी बेटी के साथ हो ये बत्तमिजी करने वाले लोग किसी दूसरे प्लानेट से नहीं है ये हमारे यहां से ही है आपके और मेरे जैसे घरों से ही है हम सब के बीच में ही घूमते हैं ये दरिंदे अभी भी वक्त है सुधर जाओ याद रखना जिस दिन इस देश की बेटी ने पलट के जवाब दिया न अगर तुमारी अकल ठिकाने आ जाएगी अकल ठिकाने नहीं सुधरों के तो बात भूल जाओ सीधा उपर सिधार जाओगे और लड़कियों से भी मैं कुछ कहना चाहूँगा लड़कियां किसी भी तरह लड़कों से अपने आपको कमजोर मत समझना अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह काबिल बन सकती हैं ऐसी चोटी और आसान टेक्नीक्स हैं लड़कों को संभालने के इन मार्शलार्ट में किसी के बाप में दम नहीं कि आपकी मर्जी के बिना आपको हाथ भी लगा सके आपको डरना नहीं है आप किसी से कम नहीं है बस अलर्ट रहो सर्फ डिफेंसी को और हाँ अगली बार आपके कपड़ों पे आपको कोई ग्यान देने की कोशिश करें ना तो उसे कहना कि अपनी अडवाइस को अपने पास रखें and mind your own business तैंक यू जय है में को यी वीडियो नचते वोका लाइक कुटंडी लेक पो ती कॉमेंट चेंडी बट सब्सक्रेब चेंडम मर्च पो कंडी